Hello viewers, welcome back to my channel Dilli Ke Lazeez Khane. दोस्तों, आज हम आपके साथ ढोकला की रेसिपी शेयर करेंगे और इसको बनाने का तरीका बहुत ही आसान बताएंगे आपको। तो ये रेसिपी हम आपके साथ शेयर करते हैं, तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। ये हमने डेढ़ कप बेसन लिया है और हमने इसे अच्छे से छान लिया है बेसन को। अब हम इसके अंदर हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। थ्री से फोर टेबल स्पून हम इसके अंदर पाउडर शुगर डालेंगे। क्वार्टर टी स्पून हींग डालेंगे। वन टीस्पून नमक डालेंगे। नमक आप थोड़ा देख लें, जायके के मुताबिक डाल दें आप नमक। और सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। पहले हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इस तरह आप सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला लें अच्छे से। फिर हम इसका बैटर बनाएंगे ढोकला बनाने के लिए। पहले हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसके अंदर लेमन जूस डालेंगे टू टेबल स्पून, क्योंकि ढोकला खट्टा मीठा होता है तो इसके अंदर शुगर और लेमन जाता है। अब हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर बनाएंगे ढोकले के लिए। बहुत ज़्यादा पानी एक साथ ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर बनाएं। बहुत ज़्यादा हार्ड या सॉफ्ट बैटर नहीं बनता इसका। तो इस तरह आप बैटर बना लें ढोकले के लिए और आप देखेंगे कि ढोकला हमारा बिल्कुल जैसे हम मार्केट से ख़रीदते हैं उसी तरह का ढोकला हम घर पर आसानी से बनाएंगे। ये थोड़ा सा पानी और डाल दिया है हमने। हमने ये अभी एक कप पानी लिया है ढोकले को बैटर बनाने के लिए। तो हम ये थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर बनाएंगे और इसको अच्छे से बीट करेंगे। इसको हम अच्छी तरह से बीट करेंगे, अच्छी तरह से फेंटेंगे। ये इसके अंदर एक कप पानी चला गया है और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, पानी को अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अभी ये हमें थोड़ा गाढ़ा लग रहा है ढोकले के लिए बैटर, तो इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे। टू से थ्री टेबल स्पून के करीब इसके अंदर पानी और गया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसके अंदर कुकिंग ऑयल डालेंगे टू टेबल स्पून, जिससे ढोकला में जो मॉइस्चर होता है वो बना रहता है। तो कुकिंग ऑयल आप ज़रूर डालें और इसे भी एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर रख देंगे। इसे पंद्रह से बीस मिनट का रेस्ट कराएंगे।
और ये हमारे पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। बैटर अच्छे से सेट हो गए हैं। वन टीस्पून हमने इसके अंदर खाने का सोडा डाला है, जो मीठा सोडा होता है घर में, वो आप डाल दें। इसमें इनो या दही डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये आप देखेंगे कि इसकी क्वांटिटी डबल हो गई है और ये ढोकला बनने के लिए बैटर तैयार है। अब ये हमने एक केक टिन लिया है और इसको अच्छे से हम ग्रीस कर देंगे, इसके ऊपर ऑयल लगा देंगे। आपके पास घर में कोई भी बाउल हो, स्टील का, एल्युमिनियम का बाउल हो, आप वो भी ले सकते हैं। तो उसे अच्छी तरह से ग्रीस करना है। ये देखें, इस तरह का कोई बाउल हो तो उसे अच्छे से ग्रीस कर लें और उसमें बना सकते हैं ढोकला। और ये हम कढ़ाई में बनाएंगे। ये हमने इसके अंदर पानी डाला है, ये स्टीम में बनता है ढोकला। तो हम इसको पानी डालकर अच्छे से गर्म कर लेंगे और ये जो ढोकला का बैटर है वो हम केक टिन में डाल देंगे और इसे अच्छे से सेट करेंगे। ये हमने सारा बैटर इसके अंदर डाल दिया है और आप देखेंगे कि हमारा ढोकला बहुत ही स्पॉन्जी बनेगा। और ये हमने इसके अंदर एक स्टैंड रखा है और ये केक टिन हम इसके अंदर रख देंगे ढोकले का बैटर डालकर और इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। और ये हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं कि इसका बैटर, ये आप देखेंगे कि ये हमने टूथपिक से चेक किया है तो बैटर इसके ऊपर लगकर नहीं आ रहा है। तो ये बीस मिनट हो चुके हैं और ढोकला अच्छे से तैयार है, रेडी है, अच्छे से स्टीम में पक गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रखेंगे। ये थोड़ा ठंडा होता है तो हम इसको पलटेंगे एक बार। इतने हमारा ढोकला ठंडा होता है तो हम इसका सिरप तैयार कर लेते हैं ढोकले के लिए। टू टेबल स्पून हमने इसके अंदर ऑयल डाला है और ये वन टीस्पून हम इसके अंदर मस्टर्ड सीड्स डाल देंगे, राई डालेंगे, क्वार्टर टीस्पून हींग डालेंगे और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अब हम ये हरी मिर्च डालेंगे, तीन चार हरी मिर्च ली है और इसके हमने बीच में से दो दो पीस किए हैं और थोड़ा सा हरा धनिया डाला है। अगर आपके पास कड़ी पत्ता हो तो आप वो डाल दें। और इसके अंदर हम ये 300 सौ एम एल पानी डालेंगे सिरप बनाने के लिए। अब हम इसके अंदर क्वार्टर टीस्पून नमक डालेंगे, वन टेबल स्पून चीनी डालेंगे और इसे एक बार पका लेंगे अच्छे से। अब हम इसके अंदर आधा नींबू का रस डालेंगे और ये हमारा ढोकला का सिरप तैयार है। फ्लेम बंद कर देंगे अब हम इसका। और ये हमारा ढोकला ठंडा हो गया है। अब हम साइड से इसके कट लगा लेंगे। इस तरह आप कट लगा लें साइड में, जिससे ढोकला आसानी से निकल जाएगा।
और इसे आराम से हम पलट लेंगे। ये आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा अच्छा जालीदार ढोकला तैयार हुआ है। बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी है, बहुत ही ज़्यादा soft dhokla बना है। ये हम आपको दबा कर दिखा रहे हैं। अब हम इसको पलट लेंगे और जो ऊपर की लेयर है वो निकाल देंगे। जिस तरह हलवाई ऊपर की लेयर निकालते हैं तो ये हम लेयर निकाल देंगे और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा जालीदार ढोकला बना है। ये आप देखें कि कितना अच्छा जालीदार ढोकला बना है, जिस तरह मार्केट में जालीदार ढोकला मिलता है। ये देखें बहुत ही ज़्यादा अच्छा ढोकला तैयार हुआ है। अब हम इसके ऊपर कट लगा लेंगे और इसके पीसेस निकालेंगे सारे ढोकले के। जिस तरह मार्केट में पीसेस होते हैं ढोकले के, उसी तरह हम ये उसी साइज़ के पीसेस निकालेंगे। आप देख लें आपको कितने बड़े पीसेस बनाने हैं इसके। और इस तरह आप ये स्क्वायर शेप में इसके पीसेस निकाल लीजिए ढोकले के। और ये देखें ये कितना अच्छा Spongy dhokla बना है। ये जालीदार ढोकला जो हमें मार्केट में मिलता है, हमने घर में बहुत ही आसानी से बना लिया है। अब हम इसके ऊपर ये सिरप डाल देंगे, खट्टा मीठा जो ढोकले का हमने तैयार किया है। तो ये आप सिरप डाल दें इसके ऊपर, ये काफ़ी स्पॉन्जी होता है तो इसके अंदर सिरप ज़्यादा डाल जाता है। सारा सिरप हम इसके अंदर डाल देंगे अच्छे से। खट्टा मीठा ढोकला आपके लिए तैयार है। हमारी इस रेसिपी के साथ जाकर आप घर पर ये स्पॉन्जी जालीदार ढोकला बनाइए। बहुत ही आसान तरीके से ये ढोकला तैयार किया है हमने आपके लिए। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको मिल सके। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.